श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव, भगवान भोलेनाथ आप सभी की मनोकामना पूर्ण करें। इसी के साथ आज का जो जानकारी है और उपाय जो लेके आई हूँ विनायक चतुर्थी के संबंध में है, लेकिन उपाय जानकारी बताने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी, जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सबसे पहले बेल आइकन के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी जानकारी उपाय बताऊँ वो आप जल्दी से जल्दी पा सको और अपने जीवन में उन उपायों को अपना सको। जैसे कि इस माह यानी कि नवंबर में विनायक चतुर्थी व्रत है ना, वो पड़ रहा है सत्ताईस नवंबर को। चतुर्थी का जो प्रारंभ है ना वो छब्बीस नवंबर को रात सात बज के अट्ठाईस मिनट से शुरू होगा और सत्ताईस नवंबर को शाम चार बज के पच्चीस मिनट तक रहेगा। और पूजा का जो मुहूर्त है ना वो सत्ताईस नवंबर नवंबर को ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट से एक बजे तक रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में आप पूजन कर सकते हैं भगवान गणपति जी का। विनायक चतुर्थी के दिन भगवान गणपति जी की कृपा पाने के लिए अगर आप कुछ विशेष उपाय करते हैं अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए तो आपके कार्य अवश्य सिद्ध होते हैं, सुख सौभाग्य धन आदि की प्राप्ति होती है। तो चलिए देख लेते हैं ऐसे कौन से उपाय हैं जिनको करने से हमारी समस्याओं का समाधान होता है। विनायक चतुर्थी व्रत के दिन पूजा के दौरान शुभ मुहूर्त में गणेश जी को सिंदूर का तिलक लगाना चाहिए। साथ ही भगवान गणपति जी को गेंदे के फूल की माला अर्पित करना चाहिए। पूजा खत्म होने के बाद उसे उतार कर घर के मुख्य गेट पर लगाना चाहिए। ये उपाय करने से आपके घर में जो नेगेटिविटी है ना वो नहीं आएगी, कार्य में सफलता मिलेगी। किसी भी कार्य के लिए अगर आप जा रहे हैं तो उसमें आपको अवश्य सफलता। अगर आप लोगों के आपसी मतभेद बढ़ते जा रहे हैं और घर में कलेश रहता है, पति पत्नी में झगड़ा रहता है, बच्चे नहीं सुनते हैं, आपके कहने में नहीं चलते हैं, तो आपको विनायक चतुर्थी के दिन भगवान गणपति जी को हरे रंग का वस्त्र धारण करवाना चाहिए, हरे रंग का वस्त्र अर्पित करना चाहिए। साथ में लौंग और इलायची, पाँच पाँच लौंग और पाँच इलायची आपको भगवान को समर्पित करना चाहिए। इससे आपके जो आपसी मतभेद है ना वो दूर होंगे, आपस में प्रेम बढ़ेगा। विनायक चतुर्थी के दिन भगवान गणपति जी को दूर्वा चढ़ाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। अगर आप गणपति चतुर्थी का व्रत कर रहे हैं, विनायक चतुर्थी कर रहे हैं, संकट चतुर्थी कर रहे हैं, या फिर आप बुधवार का व्रत कर रहे हैं, या भगवान शिव के मंदिर में जाके आप भगवान गणपति जी की पूजा अर्चना कर रहे हैं, तो आप इस बात का अवश्य ध्यान रखिएगा कि उन्हें दुर्वा अवश्य चढ़ाए। भगवान गणपति जी को दुर्वा अति प्रिय है। बिना दुर्वा के भगवान गणपति जी की पूजा अमान्य है, मानी नहीं जाती है, इसीलिए दुर्वा अवश्य चढ़ाएं। या तो दुर्वा का आप पांच दुर्वा लेके उसको इकट्ठी करके और फिर चढ़ाएं, या फिर इक्कीस दुर्वा या फिर इक्यावन दुर्वा की गांठ बनाकर भगवान गणपति जी को आप समर्पित करें। अगर घर में बहुत ज़्यादा कोई व्यक्ति बीमार रहता है, बहुत इलाज करवा लिया, ठीक नहीं हो रहा है, तो आपको ये दुर्वा का जो उपाय है ना अवश्य कर लेना चाहिए। इसमें क्या करना है आपको इक्कीस, इक्यावन, इकतालीस जितनी भी दुर्वा की आप मिल सके उसकी गांठ बनाइए और भगवान गणपति जी को वो दुर्वा आप शिव मंदिर जाकर अर्पित करिए और उसके बाद भगवान शिव को जल से अभिषेक कराने के पश्चात उस दुर्वा को उठा के आप वापस लेके आ जाइए घर पर। और घर पर लाने के बाद एक एक दुर्वा रोज़ सुबह मरीज व्यक्ति को खिलाने से जो रोग है ना उससे आपको निजात मिलेगी, रोग में आपको फ़ायदा होगा। जिस व्यक्ति को रोग है उसको आप एक एक दुर्वा रोज़ सुबह खिलाइए, तो ये उपाय करने से रोग से मुक्ति मिलती है। अगर आप भगवान गणपति जी का व्रत रख रहे हैं, पूजन कर रहे हैं तो, तो उन्हें भोग में मोदक अवश्य रखिए। भगवान गणपति जी को मोदक अति प्रिय है। तो ये थे बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय। आप लोग को ये उपाय जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके कार्य सिद्ध होते हैं तो कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिख दीजिएगा। फिर मिलती है इस तरीके उपाय जानकारी के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।